हेलो फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आपको बताया था कि ट्रांजैक्शन का हम यूज कैसे करते हैं। आइए अब मैं आपको बताता हूँ कि ट्रांजैक्शन में हम मॉडिफाई कैसे करते हैं और उसका यूज हम कैसे करते हैं। ये हमारा Adobe Premiere CC है, ये उसका पूरा लेआउट है, ये source monitor, program monitor, bin आपका, और ये है आपकी टाइमलाइन। तो टाइमलाइन पे हमने ये कुछ ट्रांजैक्शन डाली हुई है इस टाइप से। ये हर कट पे हमने ट्रांजैक्शन डाली है। एक और ट्रांजैक्शन मैं लगा देता हूँ, ये देखिए मैं ट्रांजैक्शन लगा दिया इस टाइप से। अब क्या है, आपको क्या करना है, ये हम इफेक्ट कंट्रोल में जाते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं इस पॉइंट पे, तो यह आपकी ट्रांजैक्शन शो करने लग जाते हैं। यहाँ पे क्या है, आप अपनी ट्रांजैक्शन की ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं। जैसे कि ये देखिए मैं इसकी ड्यूरेशन बढ़ा रहा हूँ। आप नॉर्मली यहाँ से भी इसको ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं इसकी, इस टाइप से, इस टाइप से। अब आप क्या देखते हैं, जैसे ही आप यहाँ पे ड्यूरेशन इन और छोटा और बड़ा करते हैं ड्यूरेशन को, ये देखिए, तो यहाँ पे भी ऑटोमेटिक आपकी ड्यूरेशन कम हो जाती है ट्रांजैक्शन की। यहाँ से आप भी आपकी तेईस फ्रेम है, यहाँ से आप कर दीजिए दस, ये देखिए दस फ्रेम हो गई यहाँ पे जाने के बाद में। ये यहाँ पे हम कर देते हैं इसको पंद्रह सेकंड की। ये देखिए आपकी ये पूरी ट्रांजैक्शन इंटायर विडियो पे आ गई, ये देखिए। और चाहे तो इस टाइप से इसको मूव भी कर सकते हैं। ये देखिए आप ये देख रहे हैं, ये स्टार्ट पॉइंट से आपको कितनी रखनी है, यहाँ पे कर सकते हैं पंद्रह सेकंड की, और यहाँ पे पच्चीस सेकंड आप कर सकते हैं। तो ये देखिए ये आपकी बहुत स्लो मोशन में चली जाएगी। ये हमने बैंड ट्रांजैक्शन लगाई हुई है। यहाँ पे आपको ये कभी शो नहीं करेगी। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इस पॉइंट पे और जाके यहाँ पे इफेक्ट कंट्रोल में आपने जाना है, ये देखिए, तो ये आपकी ड्यूरेशन शो करने लगेगी ट्रांजैक्शन की। यहाँ पे सेंटर कट से स्टार्ट करना है, स्टार्ट एट कट से स्टार्ट करना है, वो सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। ये देखिए मैं एंड टू कट करता हूँ, ये देखिए, तो ट्रांजैक्शन आपकी इस पॉइंट से स्टार्ट हो गई है।
ये सेंटर पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो ये सेंटर स्प्लिट ट्रांजैक्शन आपकी शो करने लग गया है। इसको आप नॉर्मली यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा मॉडिफाई इन इफेक्ट कंट्रोल कि कैसे हम इफेक्ट कंट्रोल के अंदर ट्रांजैक्शन को मॉडिफाई कर सकते हैं। तो please keep watching my tutorial on the YouTube channel.